उड़ाओगे हमारी नींदें अगर तो हम चैनो सुकून भी छीन लेंगे। अभी तो सिर्फ़ आग बरसी है आसमां से, दोबारा आँख दिखलाई तो ज़मीं भी छीन लेंगे। 1932 में वायुसेना स्थापना की गई थी। वायुसेना इस साल अपना नब्बेवां स्थापना दिवस मना रही है। हर साल 8 अक्टूबर को भारतीय वायुसेना दिवस मनाया जाता है। भारतीय वायुसेना का गठन 8 अक्टूबर 1932 को भारतीय वायुसेना अधिनियम के तहत किया गया था। पहली बार यूनाइटेड किंगडम की रॉयल एयरफोर्स की स्पोर्टिंग एयरफोर्स के रूप में 1932 में भारतीय एयरफोर्स कार्यरत हुई थी। वर्तमान की बात करें तो गाजियाबाद में स्थित हिंडन वायुसेना स्टेशन में इस दिन खास आयोजन किया जाता है। इंडियन एयरफोर्स, जिसे भारतीय वायुसेना के रूप में जाना जाता है, अधिकाधिक, आधिकारिक तौर पर ब्रिटिश साम्राज्य द्वारा स्थापित की गई थी, क्योंकि उस समय भारत पर अंग्रेज़ों का शासन था। भारतीय वायुसेना तीन भारतीय सशस्त्र बलों की हवाई शाखा है और उनका प्राथमिक मिशन संघर्ष के समय में भारतीय हवाई क्षेत्र को सुरक्षित करना है, हवाई गतिविधियों का संचालन करना है। एक अप्रैल 1933 को अस्तित्व में आई ब्रिटिश शासन के तहत आईएएफ को रॉयल इंडियन एयरफोर्स कहा जाता था, लेकिन आज़ादी के बाद 1950 में सरकार द्वारा एक गणतंत्र में परिवर्तित होने के साथ ही यह भारतीय वायुसेना में बदल गया। भारतीय वायुसेना के बारे में जितना कहा जाए कम है। दुनिया की चौथी सबसे बड़ी वायुसेना है। अब तक यह अपना ध्येय वाक्य नभ स्पर्शम दीप्तम के मार्ग पर चल रहा है। इसका अर्थ है गर्व के साथ आकाश को छूना। वायुसेना के इस ध्येय वाक्य को भगवत गीता के ग्यारहवें अध्याय से लिया गया है। भारतीय वायुसेना का रंग नीला, आसमानी नीला और सफ़ेद है। गीता से लिया गया ये आदर्श वाक्य देश की सभी सेनाओं का अपना एक आदर्श वाक्य है। भारतीय वायुसेना का आदर्श वाक्य होने के साथ ही भारतीय वायुसेना अपने कार्यों को इसी के अनुसार अंजाम देती है। महायुद्ध के दौरान कुरुक्षेत्र की युद्ध भूमि में भगवान कृष्ण द्वारा अर्जुन को दिए गए उपदेश का एक अंश है यह। आज ही के दिन साल 1932 में वायुसेना की स्थापना की गई थी। इस वर्ष तीन अक्टूबर को भारतीय वायुसेना को हमारे रक्षा मंत्री द्वारा एक हेलीकॉप्टर उपहार स्वरूप दिया गया, जिसका नाम प्रचंड रखा गया। वह एक ऐसा मारक हेलीकॉप्टर है जिससे 750 गोलियाँ एक साथ निकलती हैं। इसका परीक्षण जब किया गया तो राजनाथ सिंह जी स्वयं उसमें विमान में बैठे थे, जिस जिससे ये संदेश सेना को जाता है कि हम और आपके साथ हैं, आप एक ऐसा मंत्रियों द्वारा करने पे हमारी सेना का कॉन्फिडेंस बूस्ट अप होता है और हमारी सेना में को बल मिलता है। तो अंत में इन्हीं पंक्तियों के साथ अपनी बात समाप्त करूँगी। हमारी उड़ानों में दम है इतना कि मौत भी सामने आए तो कहते हैं कि रुक जा जरा, अभी देश के दुश्मन बाकी हैं मारने के लिए। सो दोस्तों, happy Indian air force day. धन्यवाद।